इजराइल में फंसे भारतीयों का दूसरा जत्था शनिवार को नई दिल्ली पहुंच गया है। Operation Ajay के तहत 2 शिशुओं सहित 235 लोग विशेष विमान से दिल्ली पहुंचे। विदेश राज्य मंत्री रंजन सिंह ने हवाई अड्डे पर लोगों का स्वागत किया। बता दें कि इजराइल और हमास के बीच पिछले एक सप्ताह से युद्ध जारी है, जिसमें अब तक करीब 3000 लोगों की मौत हो चुकी है। एक दिन पहले 212 भारतीयों का पहला जत्था नई दिल्ली पहुंचा था। भारतीय अधिकारियों के मुताबिक भारतीय यात्रियों को विमान ने तेल अवीव से शुक्रवार रात 11:02 पर उड़ान भरी थी। भारतीय दूतावास ने बताया कि दूतावास ने तीसरे खेप में शामिल लोगों को ईमेल कर जानकारी दे दी है। बाद की उड़ानों के लिए लोगों को दोबारा संदेश भेजा जाएगा। इजराइल के सफेड स्थित एलान यूनिवर्सिटी के से पीएचडी कर रहे भारतीय छात्र सूर्यकांत तिवारी ने इजराइल से उड़ान भरने से पहले कहा था कि इजराइल में खौफ का माहौल है, यहाँ की स्थिति बेहद खराब है। इजराइल से हमें सुरक्षित बाहर निकालने के लिए मैं भारत सरकार का धन्यवाद देना चाहता हूँ। शनिवार को 235 यात्रियों को लेकर इजराइल से रवाना होने वाली भारतीय विमान में मौजूद सभी यात्रियों ने मिलकर वंदे मातरम के नारे लगाए। दिल्ली एयरपोर्ट पर उतरते ही विदेश राज्य मंत्री रंजन सिंह सभी यात्रियों से मुलाकात किए। विदेश राज्य मंत्री रंजन सिंह ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि इजराइल से 235 भारतीय यात्रियों को वापस लाया गया है। उन्होंने कहा कि वहां करीब 18,000 भारतीय रहते हैं, जिन्हें सुरक्षित भारत वापस लाने के लिए Operation Ajay जारी रहेगा। हमास ने कहा कि ये यरूशलेम में अल अक्सा मस्जिद को इजराइल की तरफ से अपवित्र करने का बदला है। हमास ने कहा कि इजरायली पुलिस ने अप्रैल 2023 में अल अक्सा मस्जिद में ग्रेनेड फेंके, इसे अपवित्र किया गया था। इजरायली सेना लगातार हमास के ठिकानों पर हमले कर रही है और अतिक्रमण कर रही है। इजरायली सेना हमारी महिलाओं पर हमले कर रही है। हमास के प्रवक्ता गाजी हमाद ने अरब देशों से अपील की है कि इजराइल के साथ अपने सभी रिश्तों को तोड़ दें। हमाद ने कहा कि इजराइल एक अच्छा पड़ोसी और शांत देश कभी नहीं हो सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, नई दिल्ली।